ताकत में कम नहीं हुआ हूं मैं। किसी के दिमाग में ये गलत फहमी हो कि sangeet som ताकत में कब अभी 100 विधायकों के बराबर अभी हूं अकेला मैं।
उत्तर प्रदेश के मेरठ के सरधना सीट से दो बार विधायक रहे भाजपा नेता और साथ ही साथ विवादों से पुराना नाता रखने वाले sangeet som एक बार फिर सुर्खियों में है। वजह है 15 अगस्त के एक कार्यक्रम एक शाम शहीदों के नाम कार्यक्रम में स्टेज से जब उन्होंने धमकी भरे लहजे से यह कहा कि वो अभी भी 100 विधायकों के बराबर हैं और कस्बे की व्यवस्था को खराब करने वाले सावधान हो जाएं। उन्होंने आगे कहा, मुझे कुछ जानकारी भी मिल रही है कि कुछ लोग गुंडई करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्होंने ये भी कहा कि वो अभी गए नहीं हैं। अब जैसे ही उन्होंने ये कहा, इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और उनके धमकी भरे लहजे की जो है वो कई जगह आलोचना भी होने लगी।
पिछले कुछ समय से, 2-4 महीने से, मैं 3 महीने से देख रहा हूं, मुझे कुछ शिकायत भी मिल रही है, सामूहिक मंच से कहने का मौका नहीं मिला। कुछ लोग गुंडई करने की कोशिश शायद कस्बे में कर रहे हैं 10 साल बाद फिर से, मुझे लगा है ऐसा ऐसा है पंकज जी। मैं मंच के माध्यम से ही समझा देना चाहता हूं, मैं अभी गया नहीं हूं, यही हूं। अगर जरा सी भी कस्बे में व्यवस्था बिगाड़ने की किसी ने कोशिश करी तो आप जानते हैं कि sangeet som कस्बे में है। एक एक गुंडई करने वाले का इलाज करने में मुझे देर नहीं लगेगी। फिर मैं देख लिया, मैं देख रहा था, देख लूं छांट लूं, 10 साल से जो छुपे हुए थे, अब कौन कौन गुंडागर्दी कर रहा है। कस्बे की व्यवस्था एक आदमी ने भी बिगाड़ने की कोशिश करी तो आप जानते हैं कि पीछे भी मैंने क्या इंतजाम करे और आगे भी क्या करूंगा। ताकत में कम नहीं हुआ हूं मैं। किसी के दिमाग में ये गलत फहमी हो कि sangeet som ताकत में कब अभी 100 विधायकों के बराबर अभी हूं अकेला मैं। तो आप सब लोग अपने कस्बे में मिलजुल कर रहे और कोशिश करें कि जरा जरा सी बात पे कोई आपस में भेदभाव ना करे, आपस में लड़ाई ना करे, आपस में मन मुटाव ना करे। अन्यथा कस्बे के लोग रोज मेरे पास 2-3-4 दिन से आ रहे हैं कि साहब कुछ व्यवस्था बिगड़ रही है। हालांकि बिगाड़ने में भी व्यवस्था बिगाड़ने में कस्बे के लोगों का ही हाथ है, लेकिन देख लिया, 3 महीने हो गए, मैंने देख भी लिया कितनी व्यवस्था बिगड़ सकती है, अब नहीं बिगड़नी चाहिए।
यहां पुलिस भी खड़ी है, कहां है इंस्पेक्टर शिवप्रकाश? अगर एक दिन जरा सी कोई गड़बड़ करे तो यहीं से लाठी मारनी शुरू करा और वहां तक लाठी मारना, नहर पार करना, अगर कोई गुंडई करे तो, अगर एक जना कोई गुंडई करे। इसलिए आप सबको, बाहर से आए हैं, कलाकार आए हैं, गायक हैं और अलग अलग प्रोग्राम आज स्वतंत्रता दिवस के मौके पर कर रहे हैं, मैं उनको भी।
आपको बता दें, sangeet som का विवादों से बहुत पुराना नाता रहा है। sangeet som meerut के सरधना सीट से दो बार विधायक रह चुके हैं, लेकिन 2022 विधानसभा चुनाव में उनको हार का सामना करना पड़ा और इस सीट से समाजवादी पार्टी के अतुल प्रधान ने उन्हें चुनौती दी और उसके बाद वो जीत गए।
VK News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।